हेलो क्लास, सिक्स क्लास बच्चों, आज जो अपना एक नया चैप्टर शुरू हो रहा है हिस्ट्री में, अध्याय सिक्स जो है, नए प्रश्न नए विचार, तो उसकी आज थोड़ी सी अपन जानकारी लेंगे कि इस चैप्टर में क्या है। तो बच्चों, इस चैप्टर में बौद्ध धर्म के बारे में, जैन धर्म के बारे में, ठीक है, उनकी जानकारियाँ दी गई हैं। किस तरह से बौद्ध भिक्षु रहा करते थे, जैन धर्म के संस्थापक कौन थे, बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे, इनके बारे में हम जानकारी थोड़ी सी लेंगे। शुरुआत में आप अगर देखें तो बुद्ध की कहानी लिखा हुआ है। गौतम बुद्ध से सब परिचित हैं आप लोग, जो गौतम के नाम से जाने जाते हैं। सिद्धार्थ उनका नाम था। इनका जन्म लगभग ढाई हज़ार वर्ष पूर्व अगर अपन देखें तो माना जाता है। तो हमने पिछले पाठ में बच्चों जनपद, महाजनपदों के राजा के बारे में पढ़ा था कि किस तरह से राजा अपना शासन करते थे, शक्तिशाली हो गए थे। गांव का जो जीवन था वो बदल रहा था, नए नए नगर जो थे अस्तित्व में आ रहे थे। इसी समय में बुद्ध के यहाँ पे जानकारी दी गई है कि बुद्ध उस समय एक छोटे छोटे से जो संघ गण बने हुए थे उसमें शाक्य से ये संबंधित थे। और आपने गौतम बुद्ध के बारे में छोटी क्लास में पढ़ा होगा कि किस तरह से उनका मन विचलित हो गया था। उनके मन में बहुत सारी जिज्ञासाएं थीं, बहुत सारे प्रश्न उठते थे उनके मन में, कई तरह के विचार पनपते थे। वो उनका अर्थ जानना चाहते थे, उनके बारे में जानकारी लेना चाहते थे। तो वो अपने विचलित जो है मन में रहते थे। तो उनके पिता को उनके लिए बड़ी चिंता भी हो जाती थी। पर आखिरकार उन्होंने अपने इस मन में उठते हुए विचारों, प्रश्नों का जो है जानने के लिए, अर्थ जानने के लिए उन्होंने क्या किया, जब वो युवा अवस्था में थे तभी उन्होंने अपना घर छोड़ दिया। वो एक राजा के बेटे थे, पर उन्होंने उस राष्ट्रीय जीवन से उनका कोई लगाव नहीं था। उनको तो जीवन कहीं और ही था, उनका मन कहीं भटक रहा था, जिसके लिए वो इस सब सुख को छोड़ करके और चले गए। और अनेक वर्षों तक वो यहाँ वहाँ घूमते रहे, भ्रमण करते रहे, विद्वानों से, विचारकों से मिलते रहे, अपने प्रश्नों के लिए चर्चा करते रहे। और अंत में उन्होंने क्या किया, एक बिहार में बोध गया में पीपल के वृक्ष के नीचे तपस्या की। और कहते हैं वहीं पर इनको बोध ज्ञान हुआ और वहाँ उनकी तपस्या समाप्त हुई और यहाँ से उनको बुद्ध के रूप में जाना गया। जब इनको ये बुद्ध ज्ञान प्राप्त हो गया तो उसके बाद उन्होंने कई तरह की यात्राएं की। तो उत्तर प्रदेश में वाराणसी, बनारस जो है, वहाँ पर सारनाथ एक जगह है बच्चों, वहाँ पर वो गए।
कहते हैं कि इन्होंने सबसे पहली बार जो अपने विचार प्रकट किए, उपदेश जिसको कहा जाता है, वहाँ पर उन्होंने सारनाथ में दिए। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन भी बनते हैं कि पहला उपदेश उन्होंने कहाँ दिया? सारनाथ में। फिर कहते हैं कि जब इनका जीवन का अंतिम समय था तो उसके समय तक, मृत्यु के समय तक ही वो मतलब जो है कहना चाहिए, पैदल यात्राएँ करते ही रहे और लोगों को शिक्षा देने में जो है इनका जीवन जो था वो व्यतीत हुआ। तो बुद्ध ने जो शिक्षा दी थी कि जीवन जो है वो कष्टों, दुखों से भरा हुआ है, ठीक है? और ये कष्ट और दुख क्यों हैं? क्योंकि हमारे मन में बहुत सारी लालच होती हैं, इच्छाएँ होती हैं, लालसाएँ होती हैं। जब वो पूरी नहीं होती हैं तो हम दुखी हो जाते हैं। कई कई बार तो हमको वो मिल जाती है तो हमें और पाने की इच्छा होती है कि हम और कुछ पाएँ, हम और पाना चाहते हैं। एक वस्तु मिल जाती है तो हम अन्य वस्तु की लालसा करने लगते हैं। तो बुद्ध ने ये जो लालच है ना, इसको ही तृष्णा कहा है कि एक पाने की तृष्णा होती है। अपन कहते हैं ना सामान्य शब्दों में कि हम किसी चीज़ को पाने के लिए बहुत ज़्यादा लालायित हो जाते हैं। तो उन्होंने कहा ये, अब देखिए सब सुख तो सबको मिलते नहीं है, कहीं ना कहीं जो है कमी रहती है, पर हम चाहते हैं हमको सारे सुख मिल जाएं। तो बुद्ध ने ऐसे लोगों के लिए कहा है कि अगर हम अपने इंद्रियों पे नियंत्रण रखें, आत्म संयम रखें, तो हम इस लालसा से मुक्ति प्राप्त जो है वो कर सकते हैं। तो उन्होंने इसलिए ये शिक्षा दी कि लोगों को दयालु होने के लिए, ठीक है, कि लोगों को दयालु होना चाहिए, जानवरों के साथ भी अच्छा व्यवहार करना चाहिए, हमें परिणाम की चाह नहीं रखनी चाहिए, हमें तो अपने कर्म करते रहने चाहिए। तो बुद्ध ने अपने ये सारा जो जीवन है वो लोगों के जीवन को सुधारने में, उनको अच्छा अच्छा ज्ञान देने में, शिक्षा देने में दी, व्यतीत किया। उन्होंने शिक्षा उस समय जो भाषा चलती थी प्राकृत भाषा उस समय की, जिससे कि सामान्य लोग भी इसको समझ सकें। तो उनने कहा कि मैं जो उपदेश दे रहा हूँ, जो शिक्षा दे रहा हूँ, ठीक है, मैं दे रहा हूँ इसलिए इसको मत सोचें आपके बस मैं दे रहा हूँ इसलिए आपको ग्रहण करना है। आप अपने स्वयं के विवेक से, अपने बुद्धि से भी इसको समझें कि ये क्यों कहा जा रहा है, इसका क्या अर्थ है, ठीक है, और इसके क्या परिणाम हमारे होंगे। मतलब हम अच्छे कर्म करेंगे तो हमको अच्छा फल मिलेगा। मतलब केवल उपदेश प्राप्त नहीं करना, उस उपदेशों को अपनाना भी है, तभी हमारा जीवन जो है वह सार्थक होगा। तो आपने शायद बच्चे एक छोटी कहानी पढ़ी होगी छोटी क्लास में कि किस तरह से बुद्ध के पास लोग अपनी अपनी समस्याएं लेकर के आते थे। उनको लगता था इनके पास सब समस्या का हल है। तो ऐसे ही एक स्त्री भी यहाँ आई और वो अपने बच्चे को गोद में लिए लिए घूम रही थी। उसका बच्चा जो था उसकी मृत्यु हो गई थी और वो सबसे कह रहा है, कह रही थी कि मेरे पुत्र को जीवित कर दो, जीवित कर दो। तो उससे एक व्यक्ति मिला, उसने कहा कि उसको वो बुद्ध के पास लेके गया।
तो बुद्ध से उसने कहा कि मेरे पुत्र को जीवित कर दें, है ना? तो बुद्ध ने कहा, भाई ऐसा संभव नहीं होता है, जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु होगी। तो जिनका वो जिद में अड़ गई तो उन्होंने कहा, ठीक है, उसको वो उन्हें सिखाना था कि भाई किस तरह से जीवन होता है, मरण होता है। तो उन्होंने कहा, ठीक है, तुम मुझे एक काम करो, मुझे एक मुट्ठी, उन्होंने कुछ सरसों के बीज या कुछ लाने के लिए कहा, वो ला कर के दे दो तो मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर दूँगा। तो महिला बड़ी प्रसन्न हो गई, तुरंत जाने लगी वो बीज लेने के लिए। तो बुद्ध ने उनको रोका और कहा कि बेटा जो है आपका तभी जीवित होगा जब ये बीज आप ऐसे घर से मांग के लाओ जहाँ पर किसी की मृत्यु ना हुई हो, तभी मैं तुम्हारे पुत्र को, बेटे को जीवित करूँगा। उसने कहा, ठीक है, मैं ले आती हूँ। वो उस गाँव में जहाँ पर थी, घर घर गई, एक एक दरवाज़ा खटखटाया उसने, ठीक है, सब बीज देने को तैयार थे, किसी ने मना नहीं किया। पर जब उसने इनसे ये पूछा कि भाई मुझे तब आप बीज देना जब आपके घर में किसी की मृत्यु नहीं हुई हो, तो सबने कहा नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, हमारे घर में तो किसी न किसी की मृत्यु हुई है, है ना, हमारे पूर्वज जो है उनकी मृत्यु हुई है और हमारे परिवार में बहुत लोग हैं जिनकी मृत्यु हुई है। तो अब बात ये उठती है कि जो बुद्ध हैं उन्होंने इस कार्य के माध्यम से उसको क्या बताना चाहा, क्या शिक्षा देने का प्रयास कर रहे थे। इतना तो आपको कहानी सुन के समझ में आ ही गया होगा कि बुद्ध ने उससे क्या बताना चाहा। बुद्ध का कहने का तात्पर्य ये था, उन्होंने ये कार्य करने के लिए इसलिए कहा कि जीवन जो है, अगर कोई जन्म लेता है तो मृत्यु भी संभावित है, मृत्यु भी असंभव है, मतलब अवश्य होगी। पर कई बार लोग इस सच को स्वीकार नहीं करना चाहते हैं, तो इसलिए उन्होंने कहा कि भाई उसके पुत्र को जीवित नहीं किया जा सकता क्योंकि हर घर में इस तरह से जीवन मरण होता है। तो हमको जब पता है हमें एक ना एक दिन मृत्यु को प्राप्त होना है, तो क्यों ना हम ऐसे कार्य करें जिससे कि हम मृत्यु के बाद भी जाने जाएं अच्छे कार्यों के लिए, अच्छे व्यवहार के लिए। क्योंकि मनुष्य जो कुछ भी यहाँ पाता है वो सब संपत्ति यहीं छोड़ के जाता है, वो अपने साथ अपने जो अच्छे कर्म हैं वो लेकर के जाता है, जो कि अपन एक पुराणों में, वेद में, इनमें पढ़ते हैं कि मनुष्य के अपने कर्मों का लेखा जोखा जो है वो उसके साथ जाता है। बाकी जिसने भी जो धन संपत्ति अर्जित की है वो तो सब यहीं के यहीं रह जाती है। तो उन्होंने इस माध्यम से ये उपदेश दिया कि मृत्यु के बाद जो है जीवन है या नहीं है, कैसा है, ठीक है, मृत्यु के बाद क्या बचता है, आत्मा क्या है, तो इन सब के बारे में उन्होंने अपने उपदेशों में बताया। तो अभी हमने केवल एक छोटा सा इसका एक पोर्शन लिया है समझाने के लिए, फिर पूरा जो चैप्टर है उसमें जो उनकी जानकारी है उपदेशों के बारे में वो हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। तो आप अपना ये चैप्टर पहले पढ़िए, जब चैप्टर पूरा हो जाएगा उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर करेंगे।